नमस्कार दोस्तों, हमारी चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है आज की इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसी चीजों के बारे में बताऊंगा दोस्तों जो आपके सरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज कर देंगी क्या आपके सरीर की कोई नस दबी हुई है और इस दबी हुई नस के करण आपको दर्द रहता है या आपके सरीर के अंदर नसों की कमजोरी है उस नसों की कमजोरी के करण आपको स्ट्रेस ठकान रहती है या पूरे स्रीर में दर्द रहता है या नसों में गैस होने की समस्य है या दोस्तों आपकी नसों में खिचाव आ गया है जिससे की आपको दर्द की समस्य है या आपके स्रीर में अन्य कोई समस्य है तो दोस्तों आप इन तीन चीजों को खाना सुरू करते हैं आपको पहले ही दिन से पहली ही खुराक से इसका असर दिखाई देगा और दोस्तो आपकी यह सभी समझ जाएं बिलकुल दूर हो जाएंगी दोस्तो वैसे मैं आपको बता दूं कि चाहे मैं बताऊं या कोई भी बताए आप ये मत करना कि मैंने बोल दिया और आप इन तीन च चीज को चाहे आप मेरी वीडियो देखें या किसी की भी वीडियो देखें या आपको कोई भी बताए किसी भी चीज को आपको लगातार सेवन नहीं करना चाहिए मैक्सिमम एक से दो वीक तक आप सेवन करें उसके बाद उसमें एक वीक का गैप जरूर दें तब ही वो ची और आपकी लेटरिंग के दोबारा बाहर जाएगा, असर कुछ नहीं आएगा स्रीर पर, तो इसलिए आप इन बातों का विशेज ध्यान रखें, जब भी कोई नुस्खा या कोई हैल्थ के लिए अच्छी चीज खाएं, आज की इस वीडियो में हम जिस पहली चीज की बारे म बात कर रहे हैं, वह हैं दोस्तों कद्दू के बीज, और दोस्तों कद्दू के बीजों के फाइदे को नहीं जानता, दोस्तों कद्दू के बीज, हमारी सेहत के लिए कवरदान की तरह काम करते हैं, दोस्तों वैसे तो कद्दू को खाना तो कोई पसंद नहीं करना, पर इस तो हमारा blood pressure control में रहेगा, दिल हमारा मजबूत रहेगा, दिल को heart attack और heart block के जाने की समस्या बहुत कम हो. दोस्तो यदि आप कद्दू के बीजों का सेवन करते हैं, तो इससे आपका immune power, immune system मजबूत होता है, जिससे आप viral सर्दी खांसी जुखाम जैसे संकर्मनों से बचे रहते हैं, और इसके इलावा कद्दू के बीज आपको depression से भी बचा कर रखते हैं. दोस्तो मदुमे का खत्रा, यनि यदि आपके परिवार में पहले से किसी को diabetes की बीमारी है, तब आपको कद्दू के बीजों को अपनी life में सामिल कर ही लेना चाहिए. क्योंकि यदि आपके परिवार में पहले से किसी को diabetes की बीमारी है, तो आपको भी होने के chances बहुत अधि और यदि आपके परिवार में पहले से डाइपटीज है तब आपको इनका सेवन जरूर करना चाहिए। के लिए एक वर्दान की तरहे काम करते हैं और डाइपटीज के रोग्यों के लिए भी ये बहुत अदेक फाइदे मंद हैं क्योंकि अलसी में ओमेगा एसिड और फाइबर के मातरा भरपूर होती हैं जो डाइपटीज को कंट्रोल करने में आपकी मदद करते हैं आपके पाचन के लिए भी बहतर होते हैं ये आपके पाचन तंतर को मजबूत बनाते हैं और आपको पेट के रोगों से छुटकारा लिलाते हैं कबच गैस और एस्टिटी के समस्या आपको कभी नहीं होती हैं दोस्तों अलसी के बीज में मुझूद एंट्टोक्सिंट और करना चाहते हैं तब भी अलसी के बीज आपके वजन को कंट्रोल करने में आपकी मदद करते हैं क्योंकि ये आपके मेटाबलिजम को बोच्च करते हैं जिससे कि आपको इन मुटापे की समस्या से या इससे होने वाले बीमारें से छुटकारा मिलता है दोस्तों यदि आपके सरीर में आपको कहीं भी दर्द रहता है अर्थ्रेटिस का दर्द है या जोडों का घुटनों का यानि कि किसी भी परकार का दर्द है तब भी दोस्तों अलसी के बीज बहुत अधिकार करें क्योंकि ये आपकी हाडियों को मजबूत बनाते हैं हाडियो से ही बादाम का सेवन कराती आई हैं कि दो बादाम तो खालो यदि बिमारियों से बचना है दोस्तो बादाम में फाइबर, कार्बोहेटेड, अनसेचिरेटिड फैट मुझूद होते हैं जो नाकिवल टाइब टू डायवटीज के जोखिम को कम करते हैं बलकि आपके दिमाग को भी तेज करते हैं आपको दिल की बिमारियों से बचाते हैं आपकी हड़ियों को मजबूत करते हैं आपके सरीर को सक्तिसाली बनाने का काम करते हैं आपकी पाचन के लिया में सुधार करते हैं देखा दोस्तो, ये तीनों चीज़ें कितनी चमतकारी हैं और कितने सारे रोगों से आपके सरीर को बचाने का काम करती हैं। तो चले दोस्तो, आपको बताते हैं कि आपने इन तीनों चीज़ों को खाना कैसे हैं। दोस्तो, इसके दो तरीके हैं। पहला तरीका तो यह है, कि एक वीक आप एक मुठी कद्डू के बीजगाएं, अगले वीक में एक मुठी आप अल्सी के बीज काएं, और उसे अगले वीक में आप बादाम काएं, या इन दोनों मेंसे दो चिज़ों को आप एक साथ खासकते हैं, जैसे कद्दू के बीजों के साथ आप दो से चार बादाम खाएं, अलसी के बीजों के साथ में दो से चार बादाम खाएं, एक तरीका तो ये हो गया, दूसरा तरीका हो गया कि आप एक मुठी कद्दू के बीज लें, एक मुठी आप अलसी के बीज लें और चार से पाँच और इनको पीस कर इनका पाउडर बना लें और उसके बाद एक गिलास दूद में इसके पाउडर का एक चमच डाल कर उसका सेवन करें और यदि आपको डाइपटीज नहीं है तब आप इसमें अपने सवाद के लिए सहद गुड मिला सकते हैं चीनी का परियोग आपको नहीं करना है अप गुड का सेवन करेंगे तो उससे आपको और भी अधिक फाइदे मिलेंगी तो आप इस तरीके से इसका सेवन कर सकते हैं लेकिन आपने सेवन जरूर करना है और जैसे कि मैंने पहले बताया लगातार सेवन नहीं करना है एक से दो वीक आप सेवन करें उसके बाद एक से दो वीक का गैब दें उसके बाद फिर सेवन करें और फिर देखी दोस्तों आपके सरीर की इम्मून पावर बढ़ जाएगी आपके सरीर की कमजोरी और ठकान के समस्या दूर हो जाएगी नसों की कमजोरी दूर हो जाएगी दबी हुई नस की समस्या दूर हो जाएगी नसों में खिचाओं के कान जो आपको दर्द होता है वो भी दूर हो जाएगा तो दोस्तों देर किस बात की हैं आप भी आज से ही सनुस्खे का प्रयोग सुरू कर दे और अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बना दे तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो यदि आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और सेर जरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाले वडियो की नोटिकेशन आते रहे धन्यवाद दोस्तों